आज हमारे साथ सरला जी है जिनका आज से अलबबक दो ड़ाई हफते पहले दोनों घुटनों का नी रिप्लेश्मेंट का सेजरी हुआ है तो सरला जी से मैं चाहूंगा कि वो दूसरे पेशेंट्स को अपना एक्सपीरेंस बताए ताके जो लोग डरते हैं नी रिप्लेश्म काम वो खुद ये बताए कि इनको डिक्कत है और कराना चाहिए नहीं कराना चाहिए नहीं कराना चाहिए बताए कि मुझे जाहिए था मेरे को पहले बहुत दिक्कत आती थी लेकिन मैंने कोई विचार ने किया कर दो क्यों नहीं आपने कभी सोचा है डर के माया या अब जो मैंने ऑपरेशन कर आया तो मेरे बिल्कुल डर खतम हो गया इसलिए सभी को समय से पहले ही ऑपरेशन करवा लेना चाहिए ताकि सभी को सुष्भीदा हुआ आपको ऑपरेशन के बाद कितना दर्द हुआ अपरेशन के अपरेशन को से लेजिए टेड़े तेड़े एट हो गयाए फृँआ थील गाया अब मुझे कोई परेशन ही नहीं है अब तarmा ऐसकर आप ज़ zwar ढ़िए हो क्या सुना कि अब घर लगताता कि भाई दूने मेरे साथ क्यों होता हृज जीना हो गा या अबर इंज़ना हो गया आँने हो चया तकलीफ ? अभी अपने में प्रक शवेटी एदते होगा है आप इंके क्या लगते हैं? भादी होजा तो आपने भी इनको देखा हुआ पहले चलते हुए आप पहले चलते हुए आप वह बादे को अपने हो जिए पहले हैं इस जए जए बादे के लिए रिजल्ट अच्छे हैं आर्मी की क्वालिटी ओफ लाइफ शुदर जाती है अबसे बढ़िया तो मुझे मतलए कि हॉस्पेटल ही बहुत बढ़िया लगा कि और मैं कई भी थी मुझे कहीं विश्वास ही नहाँ मुझे मुझे मतलए कि पूरा विश्वास है कि अच्छा उपरेशन भी होगा चल फिर लेंगे शाद तन्यवार चरला जी बढ़ान आपको खूब शूब कामना है और आप अपच्छे से चलो फिरो और अगली बार खुद से चलके ओपीडी में आपर थीक है ना थीक है मैरे को तो कहरा रख बी कोई पूचता है ना मैं तो यह ही कहती हूँ मही जाओ तो कही मत जाओ ठीक थीक तैंक यू